योगी एक बार उत्तराखंड के लिए सीएम बने तो हमारे लिए बेटर रहेगा। एक बार हमारे उत्तराखंड के लिए सीएम बनेगा, यदि मैं सरेंडर करूँ तो मेरे सारे राज खुल जाएंगे।
पुलिस की निगरानी में ये सारा चीज़ हुआ है, तो कहीं ना कहीं पुलिस जिम्मेदार तो है, जो भी गलत होगा उसको सज़ा मिलना चाहिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं saugandh tv और मैं हूं आपके साथ आस्था तिवारी। माफिया ब्रदर्स की जिस तरीके से हत्या हुई उसको लेकर के जनता की क्या कुछ राय है हम उनसे जान लेते हैं, क्योंकि तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं जहां योगी सरकार को के कानून व्यवस्था के लिए घेरा जा रहा है, तो वहीं अगर देखा जाए तो कोई लोग बोल रहे हैं कि कानून व्यवस्था दुरुस्त है। अब लोगों की क्या राय है हम उनसे जान लेते हैं। क्या नाम है भाई साहब?
मैं रामचंद्र रावत, मैं उत्तराखंड का रहने वाला हूँ।
उत्तराखंड से हैं आप।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
माफिया Atiq Ahmad की जो हत्या हुई, खबर सुनी आपने?
हाँ जी, सुनिए
क्या लगता है कि उस पे जो राजनीति हो रही है जायज है?
जी। ए, सर देखो, जो हो गया सो हो गया, आप क्या कर सकते हैं, लेकिन जो गलत तो गलत ही है। अब कि लोग ने, जैसे गवर्नमेंट ने, योगी सरकार ने उनको सस्पेंड कर दिया पुलिस वालों को, तो तो एक मेरे हिसाब से गलत है, ठीक है। क्योंकि देखो आज की डेट में ऐसा है, यदि पुलिस वालों को कहीं देश की सुरक्षा के लिए रखा गया है तो आप यदि मीडिया वाले उनके पास न जाएँ तो भी उनके लिए दिक्कत है, और मीडिया वाले उनके पास जाएँ तो भी उनके लिए एक समस्या है। लेकिन जो जहाँ तक मुझे लगता है जो उन लोगों को सस्पेंड किया वो गलत है। मैं इस मामले में थोड़ा मुझे ज़्यादा उस बात कह नहीं सकता, लेकिन मुझे ये गलत लगता है कि जो उनको सस्पेंड किया वो गलत है। यदि वो आपके देश की सेवा के लिए सोच रहे हैं तो कभी वो किसी गलत नहीं कर सकते, उनकी ड्यूटी है। ड्यूटी में यदि किसी इंसान ने किसी को मार दिया तो उनसे वो लोग क्या कर सकते हैं। हाँ, मैं मानता हूँ उनका फ़र्ज़ है कि वो उनकी सुरक्षा करने का उनका एक जिम्मेदारी है, उनके ऊपर सौंपा गया है, उस चीज़ को हम बड़े उस चीज़ को मान सकते हैं। लेकिन जहाँ कोई आदमी मीडिया वाला अचानक कुछ बीच में घुस के चले जाए और किसी और को गोली मार दे तो उसमें मीडिया पुलिस क्या कहेगी बताओ।
अच्छा, मतलब आपके हिसाब से जो गंभीरता दिखाई गई है और जो पुलिस वाले साथ में थे उनको सस्पेंड किया गया है, वो आपके हिसाब से गलत?
हाँ, मेरे हिसाब से वो गलत है, मुझे लगा कि वो गलत है, पर हर आदमी की सोच है, थिंकिंग अलग अलग होती है, आ, सरकार की सोच अलग होती है, उनकी जिम्मेदारी है, वो फ़र्ज़ है, बट मैं उस चीज़ को मान सकता हूँ।
हाँ, नहीं, बिल्कुल सही बात।
लेकिन मुझे वो चाहे तो वो चीज़ लगा कि वो गलत है, है ना।
लेकिन वाकई आप उत्तराखंड से हैं, यूपी में वाकई गुंडा राज अभी भी है या नहीं?
ए, देखो माइनस प्लस थोड़ा बहुत चलता है, अभी थोड़ा बहुत तो बचा कुछ अब ये है। यदि मैं कंटिन्यू यदि योगी, योगी की सरकार रहेगी और हम ये दुआ करते हैं कि योगी की जो योगी एक बार उत्तराखंड के लिए सीएम बने तो हमारे लिए बेटर रहेगा।
अच्छा, मतलब आप चाहते हैं कि उत्तराखंड में अगर सीएम की दावेदारी हो तो योगी आदित्यनाथ भी उसमें आ गया है, मतलब उनके काम से आप पूरी तरीके से संतुष्ट हैं?
हाँ, हम हाँ, हमारा कहना मतलब ये है कि हम उनसे ये गुजारिश करें कि आपको मौका मिले एक बार हमारे उत्तराखंड के लिए सीएम बनने का। जैसे भी से एक आभार व्यक्त करने के लिए हम आपके राजनीतिक में कहते हैं कि आप हमारे वहाँ आए। हमारे अभी तक जितने भी कंटिन्यू बीजेपी की सरकार है और कई सालों से बीजेपी की सरकार चल रही है।
आप ही है वहाँ तो सीएम क्या अच्छा काम नहीं कर रहे हैं, तो वो भी बीजेपी।
हाँ हाँ ठीक है, लेकिन सर देखो आ, हर आदमी की सोच एक अलग होती है और हर आदमी का मेंटल पावर अलग होता है। कोई कहता है कि यदि किसी काम को करना है दो तीन दिन बाद करूँगा, कोई कहता है उसको अभी कर दूंगा। तो ठीक है, सोच समझ के कोई आदमी फैसला ले तो वो सबसे बेटर चीज़ है। जी
अच्छा, तो मतलब आप जानते हैं कि लीडरशिप का होना बेहद जरूरी है।
जी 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 जी। अब हमारे उधर क्या है, अभी भी क्या है, बहुत गांव पिछड़े हुए हैं जहाँ रोड की समस्या है, और रोड है तो फिर उसमें क्या है, अब हुई है, कोई कहता है कि ये बीजेपी कांग्रेस की रूल की हुई है, बीजेपी इसमें नहीं एक्चुअल हो गई है, बस की दिक्कत है। तो जब हमारे उत्तराखंड का आदमी उस चीज़ को देखेगा, सीएम बन के एक बार देखेगा, तो उस चीज़ को थोड़ा दूर हो सके। हॉस्पिटल की मतलब बहुत समस्या है।
शाइस्ता फरार हैं, लगातार गिरफ्तारियों का दौर जारी है, हाल ही में नौ महिलाओं को गिरफ्तार भी किया है पुलिस ने, जिनसे जांच कर रही है।
जी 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 जी।
आपके हिसाब से क्या लगता है शाइस्ता को सरेंडर करना चाहिए?
ए, देखो मैडम, आपके आज के डेट में यही सोच है, उसको ये मालूम है कि मतलब यदि मैं सरेंडर करूँ तो मेरे सारे राज खुल जाएंगे, चाहे उसके दिमाग में कोई गलत बात हो या ना हो, पर वो यदि एक बार पकड़ा जाएगी तो उसकी ज़िंदगी सारी कहानी एक तरह से ख़त्म हो जाएगी। तो वो सोचते कि जब तो मेरी ये बची हुई ज़िंदगी है तो मैं ऐसे गुजारूँ, पर ऐसा तो है नहीं, कोई इंसान एक बार किसी पल्लू में बंद गया तो वो छूट नहीं सकता। आज है तो कल वो एक दिन फंस जाएगा, जब वो सामने आएगा तब क्लियरिटी बात है क्या सही गलत है।
लेकिन आपको क्या लगता है ये जो हत्या हुई है पुलिस संरक्षण में, वाकई हत्या हुई है या किसी राजनीतिक दल का भी इसमें हाथ है? क्योंकि जनता तो ये भी बोल रही है।
आ, ऐसे तो खैर पॉसिबल नहीं हो सकता कि मतलब किसी की मतलब शरीर मार मार से मार किसी राजनीति का हाथ तो होगा तभी तो ये काम हो सकता है। हर किसी की वाली बात नहीं है कि कोई आदमी आदमी अचानक आके मार दे गोली, ये भी नहीं है सकता है। और एक आज के डेट में यंग स्टार जो लड़के बनने चाहते हैं, ऐसा हो भी सकता है एजेंसी के एजेंसी कि उनमें हमने हम अपना नाम कमाना है, ये करना है कि हम सब बड़ा दावेदारी करें, इसको मार के हमारा नाम रोशन हो, ये चीज़ है।
तो देखिए इनका कहना था कि वाकई जो अगर यूपी सरकार में जो हुआ है वो एकदम सही है। क्या नाम है भाई साहब?
आतिफ खान।
हाँ?
आतिफ खान।
आतिफ खान जी ये कह रहे हैं कि जिस तरीके से पुलिस संरक्षण में जो हत्या हुई है Atiq Ahmad की, वो गलत थी, लेकिन जो पुलिस वालों को जो है सस्पेंड किया गया वो भी गलत है। क्या कहेंगे?
पुलिस की निगरानी में ये सारा चीज़ हुआ है तो कहीं ना कहीं पुलिस जिम्मेदार तो है, क्योंकि इतना बड़ा अगर वो क्रिमिनल है तो उसका जो वहाँ मेडिकल कराने ले गए थे तो थोड़ा पुलिस की कस्टडी थोड़ी बढ़ानी चाहिए थी। अब किसके तरफ से चूक हुई है, गवर्नमेंट कर रही है उस पर वर्क, जांच हो रही है। अब कुछ दिन में कुछ भी जो भी हुआ होगा वो सामने आएगा, तो अब तो जांच के बाद ही पता चलेगा।
जांच का विषय है।
हाँ हाँ, लेकिन एज ए पब्लिक मैं यही कहूँगा कि जो भी वो निष्पक्ष जांच होनी चाहिए, जो भी गलत होगा उसको सज़ा मिलना चाहिए, चाहे वो पुलिस हो, चाहे वो Atiq Ahmad के केस हो, चाहे जो बंदे मारे हैं उन सब पे जो भी कार्रवाई होनी चाहिए, उचित कार्रवाई होनी चाहिए।
शाइस्ता फरार है, लगातार ढूंढा जा रहा है, हर जगह पुलिस की पैनी नजर है। आपको क्या लगता है शाइस्ता को क्या करना चाहिए?
गलत है, फरार तो नहीं होना चाहिए था। जो गलत है वो सही है, वो तो आके सामने बताना चाहिए था। हो सके कि डर भी हो गया कहीं इनकाउंटर उनका भी ना हो जाए, तो कहीं ना कहीं एक पब्लिक में एक डर भी का तो माहौल भी है, जैसा किसी का भी एनकाउंटर हो जा रहा है, प्रॉपर कोई जांच पड़ताल हो नहीं रही है, तो गवर्नमेंट अपने हिसाब से चल रही है, लेकिन उसके गवर्नमेंट के ऊपर भी कानून है, कोर्ट है, जुडिशरी है, वो डिसाइड करेगी किसी भी चीज़ को। आप अपने से किसी को क्रिमिनल घोषित नहीं कर सकते हैं, पूरे फैमिली को तो एटलीस्ट नहीं कर सकते हैं। उसमें बच्चे हैं, बूढ़े हैं, अगर कोई बंदा एक डॉन बन गया, गुंडा बन गया, तो उसमें पूरा फैमिली जिम्मेदार तो नहीं है। हर घर में देखते हैं कि अगर पांच भाई है तो उसमें से एक नालायक निकल जाता है, तो ऐसा नहीं कि बाप का ही गलती है।
मगर गेहूं के साथ में घुन भी तो पिसता है ना।
हाँ, बस वही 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 बात है कि अब डर से भी वो लेडी हैं, हो सके डर से भाग गई होंगी। हाँ, अब पता नहीं, जो भी होगा पुलिस जांच करेगी तभी बता पाएगी।
अच्छा, क्या लगता है कि वाकई जिस तरीके से पुलिस संरक्षण में एक माफिया को युवा आते हैं और गोली मार देते हैं, वाकई गुंडा राज यूपी में खत्म है?
नहीं, गुंडा राज तो पूरे इंडिया में चल रहा है, ऐसा ख़त्म तो कहीं नहीं है। अब वही है कि जितना पुलिस अपना कंट्रोल में रखेगा चीज़ें, जहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर रहेगा वहाँ पे क्राइम कंट्रोल रहेगा, कहीं ख़त्म तो नहीं होगा। बट ये है कि पुलिस के सामने ऐसी घटना हो जा रहा है तो लोगों का कहीं ना कहीं विश्वास पुलिस पर से तो उठेगा ही।
क्योंकि आम पब्लिक का ऐसे सुरक्षित माने,
हाँ, ये तो मेन है कि कहीं ना कहीं पुलिस से, से जो हमें सुरक्षा महसूस होता है वो सुरक्षा कहीं ना कहीं ख़त्म हो रहा है। तो हाँ, हाँ जी, हाँ जी।
दूर होता जाए। तो देखिए, जिस तरीके से माफिया ब्रदर्स की पुलिस संरक्षण में हत्या हुई, तो लोग यही कह रहे हैं कि आखिर इससे जिस तरीके से हत्या हो जाना, न्यायालय है अगर वो सजा देता तो वो जायज़ होती, लेकिन जिस तरीके से हत्या होना ये बिल्कुल जायज़ नहीं था, क्योंकि इस तरीके से जब पुलिस संरक्षण में इतना बड़ा माफिया ही नहीं सुरक्षित है तो वाकई यूपी में आम जनता कैसे सुरक्षित रह सकती है। और ऐसी तमाम खबरों से हम आपको रूबरू कराते रहेंगे, तब तक के लिए बने रहिए saugandh tv पर। कैमरा पर्सन सचिन के साथ आस्था तिवारी।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।